हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम nutrition क्या होता है, nutrition के सब टाइप्स कौन से होते हैं, कौन-कौन से मोड्स होते हैं nutrition के, उनके क्या सब टाइप्स होते हैं, उनके नेम्स के बारे में जानेंगे और हम autotrophic nutrition को अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। तो इन सबको जानने के लिए प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। तो हम शुरू करते हैं nutrition। Nutrition वर्ड को सुनते हुए पहली बार ही सुनते आपके दिमाग में एक वर्ड आता होगा कि न्यूट्रिएंट। न्यूट्रिएंट और nutrition का कुछ रिलेशन तो होगा, ऐसा आपको लगता होगा, और रिलेशन है। Nutrition प्रोसेस है न्यूट्रिएंट्स को लेने की बॉडी के अंदर। देखो न्यूट्रिएंट क्या होता है? न्यूट्रिएंट एक सब्सटेंस होता है जिसकी हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को ज़रूरत होती है, उसकी बॉडी को ज़रूरत होती है, और उस न्यूट्रिएंट्स को उसको बाहर से लेना पड़ता है, उसके शरीर के बाहर से लेना पड़ता है। उसका इस्तेमाल वो कर सकता है एनर्जी के लिए, अपने आप को बड़ा करने के लिए, रिप्रोड्यूस करने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए उसे ज़रूरत रहती है उसकी। जैसे हम जो खाना खाते हैं वो खाना अपने आप तो आसमान से तो टपकता नहीं है, वो खाना भी कोई बनाता है। और वो खाना कौन बनाता है? आप सोच रहे होंगे कि आपकी मम्मी बनाती है या फिर आपके घर में जो कोई भी बनाता है वो बनाता है, पर ऐसा नहीं है। वो सारा खाना प्लांट्स बनाते हैं, हम तो सिर्फ उसको चेंज कर देते हैं, उसके टेस्ट में बदलाव करते हैं, लेकिन जो बेसिक खाना होता है वो सब प्लांट्स ही बनाते हैं। आज के वीडियो में हम उसी को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। पहले हम समझते हैं कि nutrition के टाइप्स क्या हैं। वैसे मैं आपको एक उसकी एक बेसिक सी डेफिनेशन बता देता हूँ। The process of acquiring food by an organism is known as nutrition. Nutrition nutrition को बेसिकली टू मोड्स में डिवाइड किया गया है, जो है ऑटोट्रॉफिक एंड हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक जो बेसिकली ग्रीन प्लांट्स होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं और उन्हीं के कारण हमें भी खाना खाने को मिलता है, क्योंकि हम भी उसी को खाते हैं जो वो बनाते हैं। Heterotrophic nutrition, heterotrophic nutrition autotrophs पर डिपेंड होते हैं अपने खाने के लिए, और ये मोड बेसिकली थ्री मोड्स में कंसिस्टेड है। ये मिक्सोट्रॉफिक, ये अभी हमारे कोर्स में नहीं है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लेकिन इस सीरीज़ की एंड में। अभी के लिए इसको भूल जाइए आप। हाँ, तो अभी के लिए हम पढ़ेंगे इन तीनों को, holozoic, saprophytic and parasitic. Holozoic को मोड ऑफ nutrition मैं इस photosynthesis वाले यानी कि ग्रीन प्लांट्स के nutrition के बाद बताऊंगा, होलोजोइक मोड ऑफ nutrition. इसमें जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो सॉलिड फूड खाते हैं। जो सैप्रोफाइटिक है वो भी मैं बताऊंगा उसके बाद वाले वीडियो में। सैप्रोफाइटिक में जो होते हैं वो डेड एंड डिकेइंग मैटर खाते हैं, यानी कि जैसे कि मशरूम वगैरह होते हैं, जो सड़ा हुआ होता है वो खाते हैं। वो पैरासाइट्स जो हमारे जैसे बालों में जुएं वगैरह रहते हैं ना, वो सब पैरासाइट्स होते हैं। हमारी इंटेस्टाइन में राउंड वॉर्म्स वगैरह रहते हैं, वो सब पैरासाइट्स होते हैं, वो हमारी बॉडी के ऊपर रहते हैं बिना हमें नुकसान पहुंचाए। और अब मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ पढ़ने के लिए। हाँ, तो शुरू करते हैं। हम क्या पढ़ेंगे अब? Autotrophic nutrition. ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं? Self nourishing. Auto means self and trophic means nourishing और nutrition, मीन्स सेल्फ nutrition और सेल्फ नरिशिंग nutrition. तो हम इसमें बेसिकली प्लांट्स के बारे में पढ़ेंगे कि प्लांट्स अपना फूड कैसे बनाते हैं। बेसिकली प्लांट्स को अपना फूड बनाने के लिए कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे कि सनलाइट जो उन्हें मिल ही जाती है डे टाइम में, ऑक्सीजन जो वो लेते हैं, ऑक्सीजन वो जो वो बाय प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकालते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड जो वो यूज़ करते हैं अपना फूड बनाने के लिए। ऑक्सीजन मैंने आपको गलती से बोल दिया था क्योंकि वो नाइट टाइम में होता है, डे टाइम में नहीं होता। नाइट टाइम के बारे में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। हाँ, और वाटर की ज़रूरत होती है। वाटर प्लांट अपने रूट से ले लेते हैं। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। प्लांट्स वाटर यहाँ से अपने रूट से ले लेते हैं। ये रूट्स में आपको एरो दिख रहा होगा, यहाँ पे एक टिश, एक वो होता है टिश्यू जिसे हम कहते हैं जाइलम, वो इसको लीव्स तक पहुँचाता है। और ये बेसिकली एक प्रोसेस के कारण होता है जिसे हम कहते हैं ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस के कारण ये होता है। तो अब हम पढ़ेंगे कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स कैसे लेते हैं। हाँ, तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स लेते हैं, उनकी लीव्स के नीचे ये पोर्स होते हैं, आप ये देख सकते हैं। मैं आपको मार्क करके दिखाता हूँ, ये पोर्स होते हैं। ये हैं स्टोमेटा। ये क्या है? स्टोमेटा। ये सब हैं स्टोमेटा। इनकी मदद से प्लांट्स गैसियस एक्सचेंज करते हैं। मैं इन स्टोमेटा का आपको पूरा स्ट्रक्चर समझाऊंगा, उससे पहले हम थोड़ा लीव्स के स्ट्रक्चर को वैसे ही समझ लेते हैं, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। ये देखिए, मैंने आपको जाइलम के बारे में बताया था जिससे वाटर आता है, वो आप देख सकते हैं लीव में ये आ रहा है, यहाँ पर वाटर को भी लेके आता है जाइलम। ये क्लोरोप्लास्ट देख सकते हैं आप, क्लोरोप्लास्ट भी होता है लीव्स में।
जहाँ पर photosynthesis होती है। क्लोरोप्लास्ट में ही होती है photosynthesis. ये देख सकते हैं आप सेल्स ऑफ पैलिसेड लेयर। ये पैलिसेड लेयर के कुछ सेल्स होते हैं, वो भी लीव्स में प्रेजेंट होते हैं और ये एयर स्पेसेस होते हैं लीव्स में। एक क्यूटिकल लेयर भी होती है लीव्स में और एक स्पॉन्जी लेयर भी होती है। बेसिकली हम गार्ड सेल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो चलते हैं गार्ड सेल्स के वीडियो वाली स्क्रीन पर। हाँ, तो ये रहे हमारे गार्ड सेल्स। ये दो बीन शेप्ड सेल होते हैं। इनके अंदर जो वाटर कंटेंट होता है उसके चेंज के कारण जब वो वाटर कंटेंट डे टाइम में जब बढ़ जाता है तो वो स्टोमेटा के जो उसको गार्ड करते हैं गार्ड सेल्स, वो खुल जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर वाटर कंटेंट बढ़ जाता है, तो उसको बाहर निकालने के लिए वो खुल जाते हैं डे टाइम में, और उन्हीं से सी ओ टू एंटर करती है और उसके बाद photosynthesis अकर होती है और कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन फिर बाहर आती है, ऑक्सीजन बाहर आती है। कार्बन डाइऑक्साइड को सी ओ टू बोलते हैं केमिकली। और ये सेल वॉल देख सकते हैं आप, गार्ड सेल्स के भी सेल वॉल होती है, सारे प्लांट सेल्स के यहाँ होती है। और गार्ड सेल्स के अंदर भी क्लोरोप्लास्ट होता है। लीव्स में बेसिकली सारे सेल्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट पाया ही जाता है। ये आप देख सकते हैं वैक्यूल, इस वैक्यूल के अंदर ही वाटर कंटेंट का चेंज होता है, जिसके कारण ये होता है। और जब नाइट हो जाती है तो प्लांट को ज़रूरत नहीं पड़ती। आप वैसे ये देख सकते हैं कि न्यूक्लियस यहाँ पे है, इसमें साइड में, हाँ, तो नाइट हो जाती है उस टाइम पे प्लांट को गैस एक्सचेंज की तो ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसको किसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, कार्बन डाइऑक्साइड की। तो इसलिए वो नाइट टाइम में ये क्लोज हो जाते हैं। वो क्लोज कैसे होते हैं, उनके अंदर का जो वाटर कंटेंट है वो कम हो जाता है, क्योंकि ट्रांसपीरेशन में जो वाटर लॉस हुआ होता है उसके कारण, तो वो फ्लैसिड हो जाते हैं, turgidity उनकी ख़त्म हो जाती है, वो क्लोज हो जाते हैं। हाँ, तो यहाँ पे क्या है, उसने कार्बन डाइऑक्साइड भी ले ली और इसने सनलाइट भी एब्जॉर्ब कर ली लीव्स ने, प्लांट की ने। तो अब देखेंगे कैसे हाँ, तो अब देखेंगे कि photosynthesis कैसे होती है। नेक्स्ट स्क्रीन, ये है क्लोरोप्लास्ट, जो मैंने आपको उस डायग्राम में भी दिखाया था। छोटे-छोटे जो होते हैं लीव्स में, ज़्यादातर सारे सेल्स में पाए जाते हैं। उसमें दो रीजन्स होती हैं, एक होता है ये ग्रैनम जो स्टैक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, और ये ब्लैंक स्पेस होता है उसे हम कहते हैं स्ट्रोमा। जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो स्ट्रोमा में रहती है, और जो वाटर है जो जाइलम से आया था वो ग्रैनम में एब्जॉर्ब हो जाता है। और ग्रैनम के अंदर जो वाटर होता है उस उसे एच टू ओ बोलते हैं केमिकली। तो एच टू ओ का जो बॉन्ड होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, वो बहुत डिफिकल्ट होता है ब्रेक करने के लिए, प्लांट इसको अपने आप नहीं कर पाता। तो उसने जो रेडिएट एनर्जी सन से एब्जॉर्ब करी थी, सनलाइट को एब्जॉर्ब किया था क्लोरोप्लास्ट ने, उसका यूज़ किया जाता है। वैसे क्लोरोप्लास्ट के अंदर कैपेसिटी होती है सनलाइट की जो रेडिएशन एनर्जी जो हार्मफुल होती है उसको हार्नेस कर देता है, मतलब वो प्लांट को कुछ हार्म नहीं कर पाता। हाँ, और उसको ग्रेनम एब्जॉर्ब कर लेता है और ग्रेनम के अंदर जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड होता है उसको उसकी मदद से तोड़ दिया जाता है और फिर हाइड्रोजन आयंस और ऑक्सीजन एटम्स बन जाते हैं। ऑक्सीजन एटम दूसरे ऑक्सीजन एटम से बाइंड होते हैं और फिर वो क्लोरोप्लास्ट से बाहर चले जाते हैं। जो स्पेसेस होते हैं मैंने अभी आपको दिखाए थे उससे वो स्ट्रोम गार्ड सेल से बाहर निकल जाते हैं, ऑक्सीजन बाहर निकल जाती है। जो हाइड्रोजन आयंस हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है किसमें, रिडक्शन में। किसके रिडक्शन में? कार्बन डाइऑक्साइड हमारा अभी तक जो स्ट्रोमा में था उसका रिडक्शन किया जाता है किसमें, कार्बोहाइड्रेट में, जो कि है C six H twelve O six. अब मैं आपको इसकी इक्वेशन बताऊंगा क्या होती है photosynthesis की इक्वेशन। मैं आपको राइट करके यहीं पे बता देता हूँ। सॉरी सॉरी सॉरी, ये हो गया था, हाँ हम आ गए वापस। तो मैं आपको लिख के बता देता हूँ C six H twelve O six, ये क्या है, प्रोडक्ट है photosynthesis का। और ये कैसे बना था, अब मैं आपको इसके उधर की इक्वेशन दिखाने वाला हूँ कि उधर क्या था। उधर था आप, हाँ, तो ये रही हमारी इक्वेशन किसकी, photosynthesis की। तो सिक्स सी ओ टू होता है और बारह एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं। सिक्स सी ओ टू मॉलिक्यूल्स होते हैं, बारह एच टू ओ मॉलिक्यूल्स होते हैं in the presence of sunlight. हमने सनलाइट का यूज़ पढ़ ही लिया है, क्या सनलाइट का यूज़ था, क्लोरोफिल का भी क्या यूज़ था। फिर रिडक्शन में जो केमिकल रिएक्शन होता है, मतलब रिडक्शन के बाद जो प्रोडक्ट निकलता है वो है C six H twelve O six और six C O two, six C O two, six O two, sorry C O two नहीं है ओ टू है, सिक्स ओ टू, जिसका यूज़ किया जाता है कहीं नहीं, जिसको बाहर निकाल दिया जाता है, जो हमारे लिए बहुत यूजफुल है। और सिक्स एच टू ओ भी बचता है। इस इक्वेशन को वैसे आप ट्वेल्व एच टू ओ की जगह सिक्स एच टू ओ भी लिख सकते हैं। ट्वेल्व एच टू ओ की जगह पे आप इसको सिक्स एच टू ओ भी लिख सकते हैं, सिक्स एच टू ओ भी लिख सकते हैं। हाँ, तो thank you for attending this class. आपका शुक्रिया इस क्लास को अटेंड करने के लिए। अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.